ध्यान देने योग्य ज़रूरी बातें जो कि हम सभी को पता होनी चाहिए। नंबर एक, गुड़ के चाय खाने से कभी खांसी और गले में खराश जैसी दिक्कत नहीं होती। नंबर दो, चिराग में नारियल का तेल डाल दिया जाए तो चिराग लंबे समय तक नहीं बुझता। नंबर तीन, कद्दू को काट कर आँखों पर लगाने से आँखों की रोशनी तेज हो जाती है। नंबर चार, चेहरे से मेकअप उतारने के लिए कच्चे दूध का इस्तेमाल करें, इससे मेकअप आसानी से उतर जाएगा और स्किन भी अच्छी रहेगी। नंबर पाँच, एक मोटी रोटी बनाकर उस पर सरसों का तेल व हल्दी लगाकर मोच पर बांधने से लाभ मिलता है। नंबर छः, रिसर्च में ये पाया गया है कि भुना हुआ लहसुन आपके लिए शिलाजीत का काम करता है। इससे एलिसिन होता है जिसे आप शारीरिक कमजोरी से बच सकते हैं। नंबर सात, जिसके बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं उन्हें अरंडी के तेल और थोड़ा मेथी दाने का पाउडर मिलाकर बालों की जड़ों में लगाना चाहिए, इससे बाल मजबूत और काले होंगे। नंबर आठ, डार्क चॉकलेट खाने से गले की खराश खत्म हो जाती है। नंबर नौ, हल्दी भूनकर उनके ऊपर शहद मिलाकर चाटने से जुकाम खत्म हो जाता है। नंबर दस, बुखार कम ना आ रहा है तो उबले हुए चावलों का पानी पिए। नंबर ग्यारह, चेहरे पर दाने निकलते हो तो चेहरे को गीले करके फिटकरी को हल्के हाथों से पूरे चेहरे पर 10 मिनट तक रगड़े, दाने बहुत जल्दी ख़त्म हो जाते हैं। नंबर ग्यारह, सर पर गर्म घी की मालिश करने से याददाश्त तेज हो जाती है। नंबर बारह, अंगूर का जूस पीने से लिकोरिया की बीमारी जड़ से ख़त्म हो जाती है। नंबर तेरह, नाखूनों पर नारियल का तेल की मालिश करने से रोशनी तेज हो जाती है। नंबर चौदह, अगर किसी की कोई हिस्सा जल जाए तो उस पर बर्फ़ के टुकड़े से मालिश करने से जलन खत्म हो जाती है। नंबर पंद्रह, जामुन का इस्तेमाल दांतों में होने वाली खराबी और मुंह में आने वाली बदबू खत्म हो जाती है। नंबर सोलह, छालों पर हरी धनिया का रस लगाने से छाले दूर हो जाते हैं। नंबर सत्रह, सुबह उठकर गुनगुने पानी में नमक डालकर गरारे करने से सीना साफ हो जाता है। नंबर अठारह, पालक का ज़्यादा इस्तेमाल करने से बीमारियों से बचा जा सकता है। नंबर उन्नीस, अगर सर्दी ठीक नहीं हो रही होगी तो अदरक की भाप लेने से सर्दी से राहत मिलती है। नंबर बीस, अगर शरीर में दर्द हो रहा है गर्म पानी से नहाए, ये एक बेहतरीन इलाज है। दोस्तों, आज की ये मेरी छोटी जानकारी आप सबको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ।